Aaj me banane ja rahi हूँ नाश्ते के लिए गर्मा गर्म सूरत का फेमस idara. इसे वाइट ढोकला भी कहा जाता है। यह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। यह बहुत ही सर चटपटे टेस्टी बनकर तैयार होंगे। साथ में ही इतने सॉफ्ट स्पंजी बनेंगे, जैसे रुई आती है ना, इसी तरह के नरम मुलायम idara बनकर तैयार होंगे। बनाने में बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। चलिए अब हम झटपट से सूरत का फेमस idara बनाना स्टार्ट करते हैं। हम हमारे Best Kitchen Recipes में आपका स्वागत करते हैं। idara बनाने के लिए सबसे पहले लिए हमने दाल चावल को डेढ़ कटोरी मैंने चावल लिए, आधी कटोरी उड़द की दाल और पाव कटोरी poha. चावल हमें सस्ते वाले या टुकड़ी जो रहती ना वो भी ले सकते हैं, और आप आपके घर में कोई भी कप या कटोरी का मेज़रमेंट कर सकते हैं। ये डेढ़ cup चावल है, आधा cup urad की दाल है, पाव cup poha है। दाल चावल को मैंने मिक्स कर दिया, अभी पोहे अलग रख दिए। अब हम भिगाएंगे दाल चावल को और इसे तीन चार बार पानी से अच्छे से धो लेंगे, जब तक कि इसका पानी बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन ना दिखने लगे ना, एकदम साफ पानी, ये सफ़ेद सफ़ेद पानी को हम फेंक देंगे और इसे तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे। देखिए पानी क्लीन हो गया। अब मैं इसे छः घंटे के लिए भिगा कर रख दूँगी। और देखिए छः घंटे हो चुके हैं, दाल चावल कितनी सफ़ेद दिखाई दे रहे। और अब हम जो पोहे रखे थे ना, हम उसे भिगा देंगे और ये जो दाल चावल का पानी निकाल लेंगे। पोहे को हमें पहले से नहीं भिगाना है क्योंकि पोहे बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। ये देखिए अब हम लेंगे ग्राइंडर जार और इसके अंदर हम जो दाल चावल का हमने पानी निकाल लिया है एक छलनी के ऊपर, हमें पानी नहीं डालना है, सिर्फ दो बेच में हम दाल और चावल को पीस लेंगे, साथ में ही पोहे को भी पीस लेंगे। पहली बेच के मैंने आधे डाल दिए हैं। इसके अंदर डालेंगे तीन टेबल स्पून खट्टी वाली dahi. Dahi हमें खट्टी ही लेना है, इस बात का ध्यान रखना। ये देखिए फर्स्ट बेच का हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया। बैटर हमें स्मूथ चाहिए, अच्छे से बारीक पिसा हुआ होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब हम इसे एक मिक्सिंग बाउल के अंदर निकाल लेंगे। बड़े से बर्तन में निकालना है ताकि हमें जब इसे फेंटेंगे ना तो किसी तरह की परेशानी ना हो। इसी तरीके से हम सेकंड बैच की भी दाल चावल को पीस लेंगे। अब सेकंड बैच में जो हमने पोहे भिगाए थे ना उसे भी पीसना है। और ये देखिए पोहे भी डाल दिए। अब इसके बाद इसके अंदर भी हम डालेंगे तीन टेबल स्पून dahi. एक बार और बोल रही हूँ कि dahi हमें खट्टी ही लेनी है। और dahi डाल दिया है और इसे अब हम इसी तरीके से स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए सेकंड बैच का भी हमारा बैटर बनकर तैयार है। इसे भी मैं उसी बाउल के अंदर डाल दूँगी। अगर बैटर आपको थोड़ा गाढ़ा लगता है तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैं इसे कवर कर कर दस घंटे के लिए रख दूँगी। अभी ठंडी का मौसम है इसलिए दस घंटे के लिए रखेंगे, अगर गर्मी है तो छः घंटे में हो जाता है। दस घंटे के लिए रख दिया है। और देखिए अब मैंने काली मिर्च ली है दस बारह और इसे अच्छे से बारीक क्रश कर लूँगी। इसको फ्रेश ही करना है तभी हमारा जो इसके अंदर टेस्ट आएगा ना, काली मिर्च का बहुत ही टेस्ट आएगा। दस घंटे हो चुके हैं और ये देखिए कितना बढ़िया खमीर आया है, देखने से ही पता चल रहा है ना कितना ज़बरदस्त फर्मेंटेशन हुआ है। और अब मैं इसे अच्छे से कर लूँगी मिक्स।
दही खट्टी रहेगी तभी अच्छे से खमीर आएगा इसके अंदर और खमीर अच्छा आएगा तभी सॉफ्ट स्पंजी हमारा idara बनकर तैयार होगा। अब मेरा बेटर ज़्यादा है ये चार थाली के लिए, इसलिए मैं इसमें से आधा बेटर को निकाल रही क्योंकि अभी मैं बना रही हूँ दो थाली इतना। और इसे मैं आधे बेटर को निकाल लिया है। बेटर में डालेंगे अब हम स्वाद के अनुसार नमक। बिना नमक डाले करना है और वो बेटर को हम फ्रीज़ के अंदर रख देंगे। तीन दिन बाद भी हम उसे बना सकते हैं। अब इसके अंदर डाली दो दरदरी कुटी हुई हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है और इसे डालने से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए आप एक बार ज़रूर डालकर इस तरह से बनाइए। और इसे भी अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हम लेंगे जो स्टीमर की जो प्लेट आती है ना, वो लेंगे। उसको तेल से कर लेंगे ग्रीस। दो प्लेटों को मैंने तेल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कढ़ाई में थाली के ऊपर भी इसे बना सकते हैं। मैंने स्टीमर में पानी गर्म होने के लिए पहले से ही रख दिया था और ये देखिए पानी भी गर्म हो चुका है, लेकिन अब हमें बेटर के अंदर डालना है तेल और खाने वाला सोडा। एक टेबल स्पून डाला है मैंने तेल और इसके अंदर इसे अच्छे से कर लूँगी पहले मिक्स और इसके बाद डालूँगी मैं आधी छोटी चम्मच खाने वाला सोडा, baking soda. अगर baking soda नहीं है तो आप इनो भी डाल सकते हैं, लेकिन baking soda तो सबके घर में रहता है, इसलिए हम बेकिंग सोडे की जो छोटी चम्मच आती है ना उससे ही डालें। और इसके अंदर मैं बेटर डाल दूँगी। बेटर अगर आपको गाढ़ा लगता है तो आप और कर सकते हैं, लेकिन मेरा बेटर बिल्कुल परफेक्ट है। इसे मैं हल्के से इसे इस तरह से टैप कर लूँगी ताकि जो भी एयर हो बबल्स हो वो निकल जाए। अब मैं डालूँ इसके ऊपर काली मिर्च जो मैंने कूट कर तैयार करी थी, फ्रेश डालेंगे ना तो इसका टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आएगा। और इसके दूसरी प्लेट भी मैंने इस तरह से तैयार कर ली है, इसके ऊपर भी मैं काली मिर्च अच्छे से डाल दूँगी। और ये देखिए इसके ऊपर भी छिड़क दी है और दोनों प्लेटें मेरी बिल्कुल हो गई है तैयार। अब हमें फटाफट से इसे स्टीम करना है। मैंने स्टीमर के अंदर रख दिया है। अब मैं जो है इसे हाई फ्लेम पर 10 मिनट तक स्टीम करने के लिए रख दूँगी। गैस का फ्लेम लो नहीं करना है, हमें हाई फ्लेम पर ही इसे स्टीम करने के लिए रखना है। और आज जब तक हो रहा है जब तक हम चटनी बना लेते हैं। एक मिक्सी का जार लिया, इसके अंदर दो टेबल स्पून डाली है मैंने futana Dali. आप चाहे तो मूंगफली के दाने भी डाल सकते हैं। तीन हरी मिर्च डाली है, पाँच छः लहसुन की कली, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा पुदीना और मुट्ठी भर कर डाला है मैंने हरा धनिया। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। साथ में ही डाला है मैंने इसके अंदर नींबू का रस, एक चम्मच डाली है शक्कर। और इसको कर देंगे अब थोड़ा सा दो स्पून पानी डालकर हम इसकी चटनी बना लेंगे। चटनी पीसकर तैयार है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और ये चटनी idara के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और दस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे एक बार चेक कर लूँगी कि हमारा idara अच्छे से स्टीम हुआ कि नहीं हुआ। एक छुरी डालकर इसे पहले हम चेक कर लेंगे। छुरी के ऊपर अगर चिपकेगा तो समझेगी idara अभी कच्चा है, हमें दो मिनट तक पकाना, लेकिन दस मिनट में बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। छुरी के ऊपर बिल्कुल नहीं चिपका है। और ये देखिए उंगली से टच कर कर भी देख लिया है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने दे। इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ मूंगफली का तेल। ये जो गुजरात में मिलता है ना सूरत में, वो इसी तरीके से मूंगफली का तेल लगाते हैं, तभी हमारा बिल्कुल परफेक्ट गुजराती idara बनकर तैयार होगा। अब मैं इसके स्क्वायर शेप में पीस कर रही हूँ।
और ये देखिए इस तरह से इसके शेप में इसके पीस कर ले और इसको देखिए कितना ज़बरदस्त idara बनाए तो इसमें काट रहे इससे भी आपको पता चल रहा होगा ना कितना परफेक्ट idara बनकर तैयार हुआ है। अगर आपके पास बैटर बनकर तैयार है तो आप इसे घर पर पंद्रह मिनट के अंदर इस तरह से idara बना सकते हैं, लेकिन हमें बस भिगाने में लगता है टाइम और खमीर उठाने में। तो इस तरह से आप बनाकर इसे फ्रीज में रख सकते हैं और जब भी बनाना है नाश्ते के लिए फटाफट बना सकते हैं। और ये देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है, बिल्कुल भी हमारी प्लेट के अंदर चिपका नहीं, एकदम परफेक्ट गुजराती idara बनकर तैयार हुआ है, वाइट ढोकला बनकर तैयार है। इस इदड़े को मैंने हरी चटनी के साथ सर्व किया है, इसके भी मैंने बताया, देखिए कितना परफेक्ट idara बनकर तैयार हुआ, देखने से ही पता चल रहा होगा मज़ेदार से idara बनकर तैयार हुए। मैं आपको पास से बताती हूँ, देखिए कितना जालीदार idara बना है। ये idara पतला ही रहता है, ज़्यादा मोटा नहीं रहता। देखिए रुई की तरह है ना, सॉफ्ट और एकदम जालीदार। पास से देखिए, वाह गजब का idara बनकर तैयार हुआ है। इसे तोड़कर भी बताती हूँ कि देखिए कितना सॉफ्ट idara बना है, कितना गजब बनकर तैयार हुआ। इस तरह से आप idara को एक बार रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए और अपने ब्रेकफास्ट में इसे एक बार शामिल करिए। अगर आपको मेरी idara की रेसिपी पसंद आई है तो आप इसे एक बार बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रही। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।